भारत के महान शासक शेरशाह सूरी की गिनती उन बादशाहों में होती है जिनके साथ इतिहास ने कभी न्याय नहीं किया। शेरशाह सूरी ने मुगल बादशाह हुमायूं को बार बार पराजित किया था और अपने पाँच वर्षों के शासनकाल में अपनी योग्यता और कार्यों से भारत में अपना नाम इतिहास में दर्ज कराया। शेरशाह सूरी ने वर्ष 1544 में कालिंजर के किले का घेरा डाला। शेरशाह सूरी के कालिंजर जाने का कारण वीर सिंह बुंदेला था, जिसे शेरशाह ने अपने दरबार में आने के लिए आमंत्रित किया था, लेकिन उसने भागकर कालिंजर के राजा कीरत सिंह के यहाँ शरण ले ली थी। कीरत सिंह ने उसे शेरशाह को सौंपने से इनकार कर दिया था। शेरशाह ने किले को घेर कर 22 मई 1545 को किले पर हमला बोल दिया। हमले में भाग लेने के लिए शेरशाह सूरी खुद आगे आ गए। उन्होंने सैनिकों को किले के अंदर बम फेंकने का आदेश दिया। जब सैनिक इन बमों को लेकर किलों के अंदर फेंक रहे थे, तभी एक बम किले की दीवार से टकराकर वापस लौटा और उस स्थान पे फटा जहां पे बाकी बम और पटाखे रखे हुए थे। बहुत जबरदस्त धमाका हुआ और चारों तरफ आग लग गई। वहां मौजूद दूसरे सैनिक तो आंशिक रूप से जले, लेकिन शेरशाह का शरीर आधे से अधिक जल गया। उसी हालत में उन्हें शिविर के बीचों बीच ले जाया गया। वहां दरबार में सभी विशिष्ट लोग मौजूद थे। तभी शेरशाह सूरी ने उसी जली हुई हालत में अपने एक जनरल ईसा खां को आदेश दिया कि उनके जिंदा रहते किले पर कब्जा कर लिया जाए। ईसा खां ने यह सुनते ही किले पर चारों ओर से हमला बोल दिया। जैसे ही शेरशाह को जीत की खबर सुनाई गई, उस तकलीफ में भी उनके चेहरे पर खुशी और संतोष के भाव उभर आए, लेकिन कुछ ही क्षणों में उन्होंने अपना प्राण त्याग दिया। shershah suri ka makbara बिहार के sasaram में स्थित है, जिसे उसकी सुंदरता के कारण भारत का दूसरा ताजमहल कहा जाता है।